सोशल मीडिया पर shiv thakare के फैंस ने तब बवाल कर दिया दोस्तों, जब गुंजन यानी कि विकास मानकतला की वाइफ ने एक चीज शेयर की, अपने ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया कि shiv thakare ने उनके हस्बैंड यानी कि विकास के कपड़े पहने हैं। चलिए बात करते हैं, काफी सारी चीजें क्लियर होती नजर आ रही हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं Aditi शर्मा। तो shiv thakare पर इल्जाम लगा कि उन्होंने, अ, विकास मानकतला के कपड़े जो है पहने हैं और कहीं ना कहीं उनकी वाइफ ने यह भी कहा कि विकास के इविक्शन की ही वेट कर रहे थे क्या, ये कपड़े हम यहाँ पर इंतजार कर रहे हैं कि ये सूट वापस आएगा, लेकिन वो अब तक वापस नहीं आया। तो दोस्तों अब जो सूट पहने हमें shiv thakare दिखाई दे रहे थे वो सूट वापस आ चुका है और पहुंच चुका है विकास के घर में। हम देख रहे हैं कि, अ, जिस पैकेट में वो आया है विकास रिटर्न विकास यहाँ पर लिखा हुआ है और वो सूट जो है अब गुंजन के पास है, विकास के घर में है। और गुंजन ने यहाँ पर ये चीज भी लिखी है कि कहीं ना कहीं कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है या कुछ भी हो सकता है, क्योंकि ये सूट अब हमारे पास पहुंचा जब यहाँ पर उन्होंने ये ट्वीट किया, ये बवाल हुआ। इसके पहले ये सूट अभी तक घर के अंदर ही था, विकास का सामान वापस नहीं आया था, मतलब विकास का जो सामान वापस आया उसके साथ ये सूट वापस नहीं आया था। तो कहीं ना कहीं ये, अ, जो है टीम ने अब उनको वापस किया है आउटफिट। और एपिसोड में भी हमने देखा कि shiv thakare ने एकदम जाकर वो आउटफिट चेंज किया है। उन्होंने कुछ समय के लिए ही वो आउटफिट पहना था, इमीडिएटली उन्होंने वो चेंज किया है। हो सकता है ये एक मिस्टेक हो, लेकिन मैं बहुत ज्यादा अपसेट थी इस चीज से कि उन्होंने मेरे हस्बैंड के कपड़े पहने हैं और कहीं ना कहीं उनकी लड़ाई भी है घर के अंदर, तो उनके इविक्शन का वेट कर रहे थे क्या और उसके बाद उनके कपड़े यूज कर रहे हैं। तो ये कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, अ, जिस तरीके से चीजें रही हैं, जिस तरीके से लोग भड़क रहे हैं, मेरी ऐसी कोई मंशा नहीं थी, लेकिन हाँ मैं अपसेट हुई हूँ इस चीज से। तो ये चीज तो क्लियर हो गई कि गुंजन ने जो चीज कही थी दोस्तों, कहीं ना कहीं अब उस चीज को नकारा नहीं जा सकता, क्योंकि शिव ने वो आउटफिट पहना था और उसमें वो नजर आए थे, लेकिन बहुत कम समय के लिए पहना था। तो मुझे जहां तक लगता है, अगर पर्सनली मैं कहूं तो कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, शायद सि-, अ, शिव के कपड़ों के साथ ये कपड़े मिक्स हो गए थे और शायद शिव को ये लगा कि उनके कपड़े हैं। तो अब bigg boss की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो क्लियर करे इस चीज को। जब नेशनल टेलीविजन के थ्रू ये इशू उठा है बाहर, तो क्लियर किया जाए कि वो क्या हुआ था, है ना, ताकि जो फैंस भड़के हुए हैं थोड़ा सा उन्हें भी राहत मिले। आप सभी को क्या है इस पर कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।